एक इंसान ना भाई अपनी लाइफ में दो जगह जाना सबसे ज़रूरी समझता है और सबसे मतलब उसके लिए इंटरेस्टिंग होता है। एक तो होती है गोवा और दूसरी होती है लद्दाख की। किसी से पूछ लेना मतलब लद्दाख तो वो जाना ही चाहेगा। और सबसे ज़्यादा मतलब पता है क्या सोचते हैं कि वो बाइक पे जाए, पर बाइक में जाने के लिए थोड़ा रिस्क रहता है, ऊपर से यार रिस्क भी रहता है, फिर घर वाले भी इतना अलाउ नहीं करते। हम ना अपनी Scorpio N को लेकर लद्दाख की ट्रिप पे गए थे। हमारा जो प्लान बना था वो ये था कि भाई हम यहाँ से मनाली होते वाले रास्ते से जाएंगे और leh पहुँच के फिर वहाँ से नुब्रा वैली और वो आगे कौन सा पैंगोंग लेक वहाँ तक जाएंगे। और जो हाईएस्ट मोटरेबल रोड है ना अभी नया वाला बना है, शायद ओमलिंगला है ना, ओमलिंगला है वो हाईएस्ट बना है, वहाँ पे भी हमारे जाने का प्लान था, पर वो हमारा पॉसिबल नहीं हो पाया। अगर हम पूरा वहाँ तक जाते हैं ना, मान लो पैंगोंग लेक तक जाते तो हमारी गाड़ी चलती करीबन 4-1 हज़ार किलोमीटर, पर अब अपनी गाड़ी चली है 2400 किलोमीटर। मैं ना आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा है Scorpio N को लेकर मैं इस leh ट्रिप पे गया तब का, और इस गाड़ी ने कितना फ्यूल खाया, कितनी आपकी कॉस्ट आएगी, क्या बजट रहेगा, मतलब सारी चीज़ जो है आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहला काम जो हमने Scorpio N के अंदर किया था ना, पहले तो हमारा प्लान था कि इसकी सीट को नहीं खुलवाएंगे, यूँ ही सामान आ जाएगा, क्योंकि नई गाड़ी में छेड़छाड़ करने में भाई हमें थोड़ी दिक्कत आती है। वैसे खुलने नटी थी, कोई दिक्कत नहीं थी। फिर हमने क्या किया, इस सीट को शोरूम में जाके खुलवा दिया था, क्योंकि यहाँ पे घर पे हम इतनी मशक्कत नहीं कर रहे थे। और इस गाड़ी के अंदर में 6 आदमियों का सामान आप लगा लो गाड़ी के अंदर में आ गया था। 3 आदमियों को तो हम भी इसके अंदर बिल्कुल भर रखा था। और जो दूसरी गाड़ी हमारे साथ में गई थी ना, टाटा की नेक्सॉन थी पेट्रोल वाली, उसके अंदर इतना बूट स्पेस नहीं था, तो उसका सामान भी मतलब बहुत ज़्यादा इसके अंदर में भर रखा था, जिस वजह से भाई हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आई, क्योंकि सामान क्या था बार बार इसके अंदर में लोड करना और बार बार अनलोड करना, इस वजह से यहाँ पे दिक्कतें आ रही थी। बूट से रिलेटेड देखो गाड़ी के अंदर कोई दिक्कत नहीं आई। और जो ये वाला पार्ट है ना, ये पूरा कवर अप हो रखा था, तो IRVM में से कोई दिक्कत नहीं थी। वैसे जो गाड़ी के IRVM है ना, ज़्यादा चौड़े नहीं है, तो इस वजह से पूरा व्यू यहाँ से कवर नहीं कर पाते हैं। कई बार मुझे वो थोड़े से छोटे लगते हैं। वैसे ना हम इस गाड़ी के अंदर में एक रूफ रैक भी लगवाने वाले थे, पर हमने सोचा क्यों यार बेफालतू में 10-1 हज़ार रुपये दिए, बिमरा का हम लगवाते, वैसे तो 2-3 हज़ार रुपये में आ जाते, जो टैक्सी वाले से लगाए घूमते सिल्वर सिल्वर से, तो वो हमें अच्छे नहीं लगे। तो सामान पता है हमारा कपड़ों की वजह से ज़्यादा नहीं था इस गाड़ी, मतलब क्या है हमारा प्लानिंग थी कि देखो पहले मनाली जाएंगे, मनाली से आगे पड़ता है सिसु अटल टनल क्रॉस करके, वहाँ पे हमें रुकना था, वहाँ पे हमें कैंपिंग करनी थी। पर क्या हुआ, अभी आपको पता है कि ज़्यादा बारिश होने से लैंडस्लाइड हो गई थी, तो इस वजह से हम मनाली क्या है करीबन रात को बहुत लेट पहुँचे, तो हम अटल टनल को क्रॉस नहीं कर पाए, तो इस वजह से हमारी पहले डे वाली कैंपिंग नहीं हो पाई। हमने जो पहला स्टे लिया था वो मनाली में ही लिया था, 1200 का हमने होटल लिया था। वैसे सेपरेट वाइज भी बताता चलूँगा और लास्ट में टोटल खर्चा भी आप लोग को बता दूंगा। पहला स्टे हमने 1200 रुपये का होटल लिया था, बिल्कुल खाली पड़ा था मनाली, रोड भी बिल्कुल ख़त्म है। फैमिली के साथ जा रहे हो तो भाई मत जाना, अगर छड़े छड़े जा रहे हो, लड़के लड़के जा रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, पूरा एडवेंचर आएगा आप लोग को वहाँ पे जाने के लिए। और सेकंड डे जैसे हम उठे ना, तो हमारा प्लान बना था कि हम मनाली से leh पूरा एक रन में चले जाएं, जो कि हमने सोचा भाई बहुत गलत सोचा था। सबसे पहली गलती हुई हमारी लेट उठने वाली। लेट उठे सो के, फिर जैसे ही अटल टनल क्रॉस किया भाई पूरे मज़े में थे। अच्छा मतलब बोलते हैं कि भाई थोड़ा खाना चाहिए, थोड़ा खाना चाहिए। हमारे तो यूँ था भाई हम तो गाँव के हैं, बढ़िया देसी खा रखे तो हमें तो कुछ होना नहीं है। अच्छा ठूस ठूस के खा लिया भाई, कोई दिक्कत नहीं। अटल टनल क्रॉस हो गया, सिसु क्रॉस हो गया। फिर बाद में आता है एक सरचू प्लेन से, मतलब हाइट क्या है मनाली से अगर आप leh की तरफ जा रहे हो तो हाइट क्या है तेज़ी से चढ़ती है। और एक आती है डाइमोक्सी गोली, हमने हवाबाजी में भाई वो गोली भी नहीं ली, ऑक्सीजन सिलेंडर तो ले ली थी पर हवाबाजी में गोली नहीं ली। सरचू से पहले ही मतलब यूँ है सबके सिर में दर्द होना स्टार्ट हो गया था, चक्कर से चढ़ने स्टार्ट हो गए थे। और हमारे साथ में एक लड़का और जा रखा था, नेक्स्ट वन बैठा था भाई, उसकी हालत तो इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई थी मतलब मानो नहीं। और जो एक फ़ोन पकड़ रहा है मेरे भाई, इसमें मतलब ये पीछे लेट रखा था, इस वाली सीट पे लेटा हुआ जाने लग रहा था। हम इससे कह रहे मगर भाई यार सरचू में रुक जा, मैं ये करना जान दे जान दे जान दे जान दे। तो हमने सरचू में स्टे ही नहीं किया, वहाँ पे स्टे ही नहीं किया। फिर सरचू के बाद आते हैं घाटा लूप्स, भाई उसमें तो मतलब यूँ लगा लो हालत टाइट तो सरचू में ही हो ली थी सबकी। 1-2 बजे की बात है। फिर वहाँ से हम जैसे घाटा लूप से पहुँचे ना, फिर भाई वो यूँ ही चढ़ते हैं, देखो यूँ जिग जैग वाले मौसम चढ़ते हैं भाई साहब। एक तो एक्मलेटाइज नहीं होए, ऊपर से दाब के खाना खा रखा है, फिर तो खाने की हिम्मत नहीं हो रही थी ना, पानी पी रहे थे एक बार खाने के बाद ही। फिर जैसे घाटा लूप्स पहुँचे, ज़्यादा तबीयत ख़राब होने की वजह से क्या है, हमने इमरजेंसी में वहाँ रोड के बीच में ही कैंप लगाना पड़ गया भाई। और इतनी तेज़ हवा चल रही है, मतलब हिम्मत नहीं हो रही है। किसी तरीके से भाई कैंप लगा लिया, पर मतलब हिम्मत ही नहीं हो रही थी यार लगाने की। फिर तो बस सीधा लौट गए 2 घंटे के लिए। नींद तो आई नहीं, सिर में दर्द रहा, पर फिर भी बस किस तरीके से एडजस्ट कर लिया। आपने video में देखी होगी बड़े बड़े कैंप ला रखे थे भाई, भूल के भी ये गलती मत कर देना, ये हवाबाजी का चक्कर है। आपने विदेशी कई video देखी होंगी, लंबे लंबे कैंप लगा देते हैं, बिल्कुल भी मत ले जाना कैंप को, इतने बड़े कैंप को। एक तो हवा पता नहीं कैसी चलती है, फरड़ी फरड़। उस कैंप के छोटा सा कैंप आता है ना, 3,500 रुपये का डिकैथलॉन को वो ले रखा था, उसके अंदर हम 3 जने लौट रखे और जो कैंप है देखो यूँ हिल रहा ऊपर से, एक तो रस्सी ना बांधने की वजह से हिल रहा था, ऊपर से हवा भी भाई वहाँ कुछ अलग ही चलती है। और पता है खाना पीना हमें ज़बरदस्ती से खाना पड़ रहा था, दही का पैकेट था, मुझको तो यार कुछ तो जाना चाहिए शरीर में, शरीर ना मांग ही नहीं रहा था खाना, फिर भी हम उसको ज़बरदस्ती थोड़ा 2-4 चम्मच खा के भाई लेट गए। 2-3 घंटे बाद आँख खुली, फिर हम गाड़ी को लेके आगे की तरफ निकल गए। और पता है भाई गाड़ी का रेस्पॉन्स इतना बढ़िया चल रहा था, जब तक मैं एक नंबर का रेस्पॉन्स कर रहा था। हॉर्न इसका प्रेशर वाला है, ये वाला है पंप वाला, ये ना बंद हो चुका था, ये जैसी हाइट पकड़ता है ना ये हॉर्न बंद हो जाता है। फिर घाटा लूप हमने पार करने के बाद आते हैं पांग जगह आती है, घाटा लूप से करीबन 50 किलोमीटर रह जाती है। फिर हमारा प्लान था कि रात होते होते पांग पहुंचेंगे, और भाई इतने बेकार रास्ते हैं, इतने बेकार रास्ते हैं, भूल के ना फैमिली को लेके मत चले जाना भाई। ये कभी सोचो कि मम्मी पापा को मैं लद्दाख दिखा के लाऊंगा गाड़ी में बैठा के, बिल्कुल भी मत करना भाई ये गलती। अगर ज़्यादा ही जी कर रहा है तो अपने फ्लाइट से चले जाना, वो सबसे बेस्ट रहेगा। और मनाली वाले रास्ते से तो बिल्कुल मत चले जाना फैमिली के साथ में, एडवेंचरस है तो मत जाना भाई वहाँ से, इतना एडवेंचर भी कुछ नहीं कि जी कोई बनाए। फिर पूरा उल्टी करते कुराते, उल्टी तो नहीं करी खैर, उल्टी पड़ी थी पांग में। पांग में पता है क्या था, मैं पीछे लौट रखा और जैसी गाड़ी से उतर ना, पांग से पहली बदली थी ना शायद हमने गाड़ी,
पांग ते 20 किलोमीटर पहले।
हाँ घाटा लूप से जैसे मैं इस गाड़ी को चढ़ा रहा था ना, तो बीच में शॉर्टकट्स आते हैं भाई, इतना दमदार इंजन है इसका, इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस, सीधी चढ़ रही एक नंबर की। नेक्सन वाला तो बेचारा रास्ते में से आया, हम इसको ऑफ रोड बिल्कुल यूं खड़ी चढ़ाई सी पड़ती है घाटा लूप से, वहाँ से बिल्कुल चढ़ा रहे, इसका मोड़ जैप में लगा के बिल्कुल बड़े चढ़ रही। फिर इसके बाद में क्या हुआ कि इसके मोड़ भी बंद हो गए, जो मीटर में है ना वो मोड़ ही ये कर नहीं रही थी, कितने रीस्टार्ट कर लिए कुछ हो ही नहीं रहा था इसके अंदर में, पता नहीं वो क्या दिक्कत हुई। फिर मैं ही गाड़ी चला रहा था, फिर गाड़ी चलाने के बाद ये पीछे लेटने लगा रखा था, पीछे लेट रखा था। फिर बाद में बोला कि भाई मैं चलाता हूँ गाड़ी। जैसे मैं गाड़ी से उतरा, पता नहीं क्या हुआ भाई, उल्टी पड़ती नहीं है वैसे इतनी जल्दी सी, गाड़ी से उतरते से तो उल्टी पड़ गई। फिर मैं पीछे लेट गया। फिर जैसे तैसे करके हम पांग पहुँच गए। पांग में हमने 1000 रुपये का होम स्टे टाइप का रहता ही हुई, मतलब यूं ही से रहता, 1000 रुपये में एक बड़ा सा कमरा ले लिया, उसमें 6 के 6 जने पड़ गए, पूरी ठंड में पड़े रहे, ना तो कुछ खाया गया ना पिया गया। और भाई फिर नेक्स्ट डे हम पांग से leh की तरफ चले। देखो पांग तक पहुंचना थोड़ा सा कठिनाई भरा रहता है। फिर उससे आगे वाला रास्ता है ना यूँ है, आप बिल्कुल हाइट पे होते हो, जब पांग पे होते हो लगभग 17,000 फुट की हाइट पे होते हो, उससे आगे क्या है फिर थोड़ा सा नीचे की तरफ में जाते हो आप, तो वहाँ तक पहुँचना मुश्किल है। फिर वहाँ से आगे थोड़ा सा सही सा पड़ता है। फिर सीधा leh की तरफ में चल दिए थे। और उसके बीच में क्या हुआ, पांग से निकलते के साथ में एक सीधा रास्ता आता है। उसके बाद एक तो शुरुआत में देखो डीजल इंजन है, टेम्परेचर कम रहता है, हाई एल्टीट्यूड रहता है, तो उस वजह से थोड़ा सा घटर पटर घटर पटर करके गाड़ी स्टार्ट हुई, पर होगी थी एक सेल्फ में, कोई दिक्कत नहीं आई। और जो 1 2 3
हाँ भाई करो हमारी स्कॉर्पियो डीजल।
देख क्या आवाज कर रही है।
वो करेगी यार डीजल में, तभी तो अगर ये आप हाल नहीं ले गए ना स्टार्ट नहीं होगी गाड़ी।
पेट्रोल इंजन वाली नेक्सॉन थी, उसको तो कोई दिक्कत नहीं आई। फिर जैसे पांग से आगे की तरफ चले ना भाई, मैंने ना मेरे को इतना दुख हुआ ना, ये गाड़ियाँ MAHINDRA वाले इनकी हमेशा लद्दाख में टेस्टिंग होती है, Scorpio N की भी लद्दाख में टेस्टिंग हुई है, थार की भी ये लद्दाख में टेस्टिंग करते रहते हैं। तो टेस्टिंग में कहाँ चूक हुई कि ये गाड़ी मेरी पावर नहीं ले रही यार, बताओ।
मैं एक्सीलेटर दबाऊं और एक्सीलेटर में पावर नहीं ले रही ना, तो इसके साले के मोड़ चल रहे थे और फिर इसने पावर लेनी भी छोड़ दी। ऊपर से एक और दिक्कत आई, इसने टायर प्रेशर का जो सिस्टम दे रखा है ना इसका, इसको सड़ा ने एकदम में दिखा दिया कि पीछे वाली टायर की हवा घच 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 गिरने लग गई। और वहाँ आपको पता है भाई सिग्नल नहीं आते, हमारे आगे जो नेक्सॉन थी ना वो दूर चलेगी, मैं हॉर्न इसका चल नहीं रहा, सिग्नल थे नहीं, ऐ करके कितना चिल्ला लो अगले को सुने नहीं, वो तो चला गया भाई आगे, मगर अच्छी बनी। फिर देखा उतर के टायर तो चलो ठीक था, फिर जिस किसी तरह कर कुरा के थोड़ी बहुत चला चलू के पावर तो ले नहीं रही थी, नेक्सॉन वाले को पकड़ा, मुझको गाड़ी रोक लो भाई पावर नहीं ले रही है गाड़ी, पता नहीं क्या दिक्कत आ गई
भाई। ये पता नहीं ऑक्सीजन की कमी से हो रही है ये दिक्कत या फिर गाड़ी दाब मान गई।
दिक्कत क्यों आई यार, इतनी महंगी गाड़ी मैं ले रहा हूँ, इतना बड़ा इंजन है, टेस्टिंग भी वहीं करते हैं, तो दिक्कत क्यों है? अगर मान लो रोड पे टेस्टिंग कर चल मैं फिर भी सोच भी लूँ, पर इसके अंदर में पावर उठानी बंद कर दी। 5 जने जा रखे थे ना, 6 जने जा रखे थे, 6 में से 2 जने हम दोनों काट दो, बाकी सभी कर रहे अरे यार बगल में से अर्टिगा वाला आने लग रहा है, वो कहा यार यह गाड़ी भी खराब होगी, मुखा भाई यह ही गाड़ी खराब होगी, बेफालतू भाई इतनी मतलब दुख सा कर दिया। और इसके अंदर में छोटी मोटी दिक्कत तो आती रहती है, वो एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा इसके ओनरशिप की, कैसे क्या मज़ा रहा गाड़ी में। और भाई हमने इस प्रॉब्लम से पता है कैसे छुटकारा पाया। एक तो बार बार बंद, एक जैसे इसमें दिक्कत आती है ना तो हम क्या करते हैं गाड़ी को बंद करके स्टार्ट कर देते हैं, पर हमने इससे कैसे पाया, क्या करा भाई इस गाड़ी को रीसेट करा, इस बैटरी के सारे तार निकाल के थोड़ी देर रुक के फिर बैटरी के तार दोबारा से कनेक्ट कर दिए। फिर हमारी गाड़ी क्या है बिल्कुल बढ़िया पावर उठा रही थी, बिल्कुल बढ़िया मोड्स चल रहे थे, सारी चीज़ें बढ़िया हो गई थी और फिर इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं आई। फिर हमने सीधा इस गाड़ी को leh तक पहुंच गए। leh में हम पहुंचे थे करीबन 1-2 बजे, 1200 रुपये का हमने रूम लिया था। leh ना बिल्कुल खाली पड़ा है इस वक्त में, जब हम गए थे सितंबर में, जब हम गए थे ना तो उस वक्त में leh बिल्कुल खाली पड़ा था। तो उसी दिन हमने क्या करा भाई, एक leh में मेन मार्केट बोलते हैं उसे, जो माल रोड देखा होगा आपने, वो एक नंबर की चीज़ है भाई देखने की। फिर रात को हम सो गए और फिर नेक्स्ट डे उठ के हम एक फोर्ट है वहीं पे वो देखा और एक शांति स्तूपा है वो देखा। फिर हमारे ना उस वक्त हमारा प्लान ये हो चुका था भाई हमारे से आगे नहीं जाया जाएगा, ये जोड़े हमने दो हाथ पे हमें घर पहुंचा दो किसी तरीके से। बिल्कुल दही टूट ली थी, चक्कर चुक्कर आओ के बिल्कुल नहीं हो गया था। वो को भाड़ में जाए वीडियो, भाड़ में जाए सब कुछ, बस हमने घर जान दो, बस हमने तो बाबा के हाथ जोड़ दी किस तरह घर पहुँचा दो। फिर हम नेक्स्ट डे ही leh में, जैसे आज दिन में पहुँचे, कल नेक्स्ट डे ही हम leh से 1-2 बजे से निकल लिए अपने घर की तरफ में। leh से फिर हमने दूसरा स्टे लिया कारगिल में। कारगिल से पहले आते हैं जोजिला पास ना, जोजिला पास बाद में आते हैं कारगिल के। कारगिल में स्टे लिया था, वहाँ पे भी हमने करीबन 1200 रुपये का रूम लिया था। वहाँ पे भाई ये मुस्लिम का कुछ अलग ही सीन सा चल रखा था, पता नहीं क्या उर्दू भाषा में लिख रखा, कुछ लड़ाई दंगा सा चीज़ वाली हो रखी थी। तो हमने कुछ एक सही सी जगह पे रूम लिया। फिर नेक्स्ट डे हमने कारगिल से निकल लिए। कारगिल से बीच में रास्ते में आता है कारगिल वार मेमोरियल, वो देखा। फिर उसी दिन ही हम श्रीनगर पहुंच गए थे। बीच में एक जोजिला पास आता है, वो कहते तो वो ऐसा है कि बहुत खतरनाक बहुत खतरनाक, पर इतने खतरनाक खतरनाक से होके आके जोजिला पास हमें कुछ भी नहीं लगा, कुछ भी नहीं लगा। जोजिला पास हम क्रॉस करके श्रीनगर पहुँचे। श्रीनगर में हमने 1200 का एक वहाँ पे रूम लिया था। और खाने वाने का इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि आदमी तो आदमी वेरी करेगा भाई, कोई मारेगा पनीर की सब्जी और हम खा रहे हैं दाल वाले, तो इस वजह से खाने ही नहीं बता रहा। तो हमने श्रीनगर में कई बार घूम रखे थे, श्रीनगर हमने इतना एक्सप्लोर नहीं किया। नेक्स्ट डे फिर हमने श्रीनगर से सीधी अपने घर मानेसर की तरफ गाड़ी टाप दी। इस पूरी जर्नी में हमारी गाड़ी चली है 2400 किलोमीटर। सीधे मुद्दे की बात में आते हैं, 2400 किलोमीटर हमारी गाड़ी चली। और जो हमारी गाड़ी में टोटल खर्चा आया घूमने फिरने का, खाने पीने का, टोल वोल सब कुछ लगा के 33,000 रुपये, मात्र 33,000 रुपये खर्चा आया था। और उसमें दिन हमारे कितने लगे थे, पहले दिन मनाली, दूसरे दिन पांग, तीसरा दिन अपना leh और चौथा दिन अपना श्रीनगर, फिर पाँचवें दिन 6 दिन लगे थे हमें टोटल इस गाड़ी में पूरा कवर अप करने के लिए 3 जनों का। और जिसमें हमारा 20,000 रुपये का डीजल लगा था। ओवरऑल माइलेज जो इस गाड़ी ने दी थी 10.8 की निकाली थी, 11 की आप मान लो। वैसे एवरेज जो है गाड़ी ने बहुत अच्छी निकाल के दी है, कई जगह पे इसने पहाड़ पहाड़ में 13 की भी दी है, 14 की भी दी है। तो माइलेज से तो बिल्कुल खुश था। और जो टोल हमारे लगे थे, रूट हमने लिया था मानेसर से गुड़गांव से चंडीगढ़, चंडीगढ़ से मनाली वाला रास्ता लिया था और आते वक्त में श्रीनगर वाला रास्ता लिया था। तो टोल का खर्चा आया था हमारा 2400 रुपये का। और जो रहने का खर्चा था और खाने पीने का, रहने का हमारे लगे थे 4,000 रुपये और खाने पीने के 5-1 हज़ार रुपये आप लगा लो, इतने लगे। तो टोटल हमारा खर्चा बैठा था इस हिसाब से 33,000 रुपये का। पूरा पेंगोंग पुंगोंग होके आते तो आपका लग जाता, आपकी गाड़ी चलती 3800 किलोमीटर करीब। तो हम एक अच्छा से ट्रिप बनाएंगे, पूरा पेंगोंग वेंगोंग होके आएंगे। और अगर आप भी ऐसे एक ट्रिप बना रहे हो तो आपका एक सजेशन है भाई, पहला स्टे मनाली, मनाली जा रहे हो तो दूसरा स्टे सिसु, सिसु में रुकना, फिर तीसरा स्टे आप लेना सरचू में, सरचू में एक दिन पूरा रहना ताकि आप एक्लिमेटाइज हो जाओ। और डाइमॉक्स की गोली भाई ज़रूर से ज़रूर लेके जाना, ऑक्सीजन सिलेंडर ज़रूर से ज़रूर लेके जाना, वरना हमारे साथ वाला था नहीं, वो छिड़क छिड़क के उसने पूरी रात निकाली है। और वहाँ से 750 रुपये का सिलेंडर खरीदा, जो यहाँ हमने 200-300 रुपये के हम लेके गए थे। और छिड़का तो हमने भी था, मज़ा सा आ जाता है वो एक छिस करते के साथ में। तो ये था सरचू में रुकने के बाद एक दिन पूरा रुकना और नेक्स्ट डे भी पूरा रुकना। फिर आप निकलना सीधा leh की तरफ में, leh में आप रुकना, एक दिन पूरा रुकना, उससे नेक्स्ट डे जो बोल रहा हूँ मतलब जिस दिन पहुँचे वो, और उससे नेक्स्ट दिन पूरा रुकना। फिर आप निकलना नुब्रा वैली की तरफ में अगर आप जाना चाहते हो तो। पूरा एडवेंचरस है। तो बस यही था एक video. होप करता हूँ आपको video पसंद आई होगी। video पसंद आने पर लाइक कर देना, और इसका ओनरशिप देखना चाहते हो कितनी मैंने चला दी, कैसा इसने, कैसा कंफर्ट रहा, क्या क्या सब चीज़ थी, तो वो आप नेक्स्ट video में देख लेना। बाय।